हेलो ब्यूटीफुल सोल, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सभी बहुत अच्छे हैं, खुश हैं, पॉजिटिव हैं। सबसे इम्पोर्टेंट कि आप सभी बहुत ज़्यादा हेल्दी हैं और अपना अपना ख्याल रख रहे हैं, अपने अपने विशेज़ को मैनिफेस्ट कर रहे हैं। और आज की इस खास वीडियो में आप जानने वाले हैं कि कुछ ऐसे साइन जिससे आपको पता चलता है कि आपकी wish पूरी हो गई है या फिर पूरी होने वाली है, किस तरह से उस साइन के बारे में आप जान सकते हैं, ऐसे कौन-कौन से साइन हैं जो आपको मिलते हैं। और ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है, मैंने देखा है ऐसा होते हुए, तो I think सबके साथ ही होता है, बट जब जब जिसके साथ होता है उन लोगों को पता चलता है कि हाँ ये भी होता है। तो अगर आप सभी इंटरेस्टेड हैं तो डेफिनेटली इन तक बने रहिएगा। एंड अगर आप इस चैनल पर नए आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को ऑल पे प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा, तभी आपको डेली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल पाएगा। एंड इस चैनल पर मिलते हैं आपको लॉ ऑफ अट्रैक्शन टेक्निक की video, angel number meaning, butterfly meaning, feather meaning and बहुत सारे पावरफुल मंत्रों की chanting, meditation, ritual, switch word, जिससे आप अपनी लाइफ की किसी भी प्रॉब्लम को इंस्टेंट सॉल्व कर सकते हैं। तो इस वीडियो के बाद जाके चेकआउट ज़रूर से कर लीजिएगा। फ़िलहाल इस वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं वो कौन से साइन हैं जो आपकी wish puri hone se pehle आपको मिलते ही मिलते हैं। तो अगर फर्स्ट साइन की हम बात करें तो जो भी आपकी wish है ना, जो भी आपका डिज़ायर्स है, उससे लेके आप बहुत लापरवाह होने लगते हैं। जैसे शुरू में आप उस चीज़ के बारे में सुनते हैं या उस चीज़ के बारे में कुछ करते हैं तो आपको लगता है कि मतलब कितना स्पेशल है वो। आप एक पॉइंट भी ऊपर जाते हैं ना तो आपको बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट होती है, बहुत ज़्यादा हैप्पीनेस फील होती है। आपको लगता है कि क्या मिल गया है आपको। भले ही ये वो आपकी पूरी सक्सेस नहीं होती है, बट आधी अधूरी सक्सेस में ही आप बहुत ज़्यादा खुश होते हो और मतलब उसके बारे में थोड़ा सा भी जान लेते हो तो लगता है कि वाओ, अब इससे अच्छा कुछ हो ही नहीं सकता। वहीं भी हम बात करें कि जब आपकी वही wish मैनिफेस्ट हो चुकी होती है, मतलब आप उसके लिए टेक्निक कर कर के कर कर के पूरी तरह से थक चुके हो, अब आपके अंदर ये भी नहीं है कि आप उस wish के लिए टेक्निक करो या फिर वो wish पूरी नहीं हुई तो क्या होगा, इस तरह का डर आपके मन में नहीं है, तो समझ लो कि आपकी वो wish आपके हिस्से में आ चुकी है। ठीक है, अगर हम बात करें दूसरे साइन की, तो जब आप कोई बड़ी wish मैनिफेस्ट कर रहे होते हैं, ठीक है, काफ़ी लंबे टाइम से, एक महीना, दो महीना, साल, दो साल, चार साल, कोई ऐसी wish जो बहुत बड़ी है, पूरी नहीं हो पा रही थी और आपको लगता था ना कि जब ये wish पूरी होगी तो मैं तो ये कर लूँगा, मैं तो ये कर लूँगी, मैं कायनात का सबसे बड़ा इंसान होऊंगा, मैं ऐसे करूँगा, वैसे करूँगा, आप बहुत कुछ सोचते थे। लेकिन जब आपकी वो wish पूरी होने वाली होगी, यकीन कीजिएगा आपको ऐसा कुछ फील नहीं होगा कि आपको ऐसा कुछ करना चाहिए। और तो और जब वो आपकी बड़ी सी wish पूरी होने वाली होगी तो बहुत ही गंदी वाली आपकी हेल्थ इशू आएगी, मतलब बहुत ही गंदा वाला बीमार पड़ोगे आप। अगर ऐसा हो रहा है तो समझ लीजिए, और हाँ, उस दौरान भी आप अपनी wish के बारे में नहीं सोचोगे, माइंड में आएगा, ऐसा नहीं है कि आप अपनी wish को भूल जाओगे, wish को कौन भूलता है, लेकिन आप डेस्परेट नहीं होगे कि ओ मेरी wish तो पूरी नहीं हो रही है, इतने टाइम हो गए। अब आप क्या होगा, अलाइन हो चुके होंगे अपने wish के साथ। आपको पता है आपका सबकॉन्शियस माइंड ऑलरेडी इस चीज़ को मान चुका होगा कि आपकी वो wish पूरी हो गई है, ठीक है। तब आपके आ, मन में कभी ऐसे विचार नहीं आएंगे कि जैसे एंजल नंबर दिख रहा है तो आप जब बिगनर रहते हो ना, तो जैसे जैसे यूनिवर्स की तरफ से शाइन मिलते हैं, जैसे एंजल नंबर दिखा, बटरफ्लाइज दिखी, फेदर मिल गया, तो आपको लगता है कि आपको तुरंत आपकी वही wish याद आती है, जबकि ऐसा होता नहीं है। अब जितने भी साइन मिल रहे हैं, ज़रूरी तो नहीं है कि वो सारे साइन एक ही wish से रिलेटेड हैं। आपके लाइफ में अलग-अलग फील्ड में अलग-अलग चीज़ें हैं, रिश्ते हैं, जॉब है, बहुत कुछ है, सारी चीज़ों के लिए शाइन मिल रहा होता है। लेकिन जब हम किसी स्पेशल wish को मैनिफेस्ट कर रहे होते हैं, तब हमें लगता है कि जितने भी शाइन मिल रहे हैं वो सारे शाइन सिर्फ एक wish के लिए है, बट ऐसा कुछ नहीं होता है। वही चीज़ जब आप अपने wish को मैनिफेस्ट कर चुके होते हैं और तब मिलती है, जब यूनिवर्स की तरफ से आपको शाइन मिलते हैं, तब आपको बिल्कुल ऐसा नहीं लगता कि ये शाइन आपको उस wish से रिलेटेड दिख रही है। आप समझ जाते हो कि ये यूनिवर्स की तरफ से साइन है कि आप अपनी जर्नी को आगे बढ़ाते रहिए, कंप्लीट कीजिए। रही बात है आपके wish की, तो आपके wish के बारे में बस आप इतना पॉजिटिव होते हो, होपफुल होते हो कि आपको लगता है कि उसके बारे में मुझे नहीं सोचना चाहिए क्योंकि वो तो मेरी wish है, वो मेरी पूरी हो चुकी है, इसलिए thank you करके आगे बढ़ जाते हो। अगर इतना शांत हो चुके हो आप, आपको लगता है कि अब अपने कामनेस पे ध्यान देना चाहिए, शांत रहना चाहिए, मेडिटेशन करना चाहिए, आपको ज़्यादा चीज़ों में ये बहकने का मन नहीं करता है। जैसे कि शुरू शुरू में जब हम बिगनर होते हैं तो एक टेक्निक कर रहे होते हैं सेम wish के लिए, और नेक्स्ट डे हमने दूसरी वीडियो देख ली, दूसरी टेक्निक की, सेम wish के लिए फिर से दूसरी टेक्निक करनी शुरू कर दी। तो ये सारी चीज़ें ना हमारे अंदर से अपने आप ख़त्म हो जाती हैं। ऐसा नहीं है कि आपको कोई कोशिश करना पड़ता है कि अरे मुझे ऐसे नहीं करना चाहिए, बिल्कुल नहीं। आपके अंदर से ये सारी चीज़ें, फियर, डर, सब कुछ खुद ब खुद निकलने लगता है। अगर इस तरह से पूरी तरह से काम हो चुके हैं आप और अपनी wish को लेके जैसे मैंने बताया उस तरह से आप सोचने लगे हैं, तो अब समझ लीजिए कि आपकी wish आपकी लाइफ में आ चुकी है।
इसलिए आपके साथ ये सारी चीज़ें घटित हो रही हैं। जैसे आपका अचानक से तबीयत ख़राब हो जाना, वो भी बहुत ही गंदे तरीके से, या फिर अपने wish को लेके एकदम से लापरवाह हो जाना कि नहीं अब ये चीज़ तो मेरी है तो फिर इसके पीछे क्यों भागना है, इस तरह से हो रहा है। तो खुश होने की ज़रूरत है कि आप इंटरनली यूनिवर्स के साथ अलाइन हो चुके हैं, क्योंकि हम अपने wish तभी मैनिफेस्ट कर पाते हैं ना जब हम यूनिवर्स के साथ अलाइन हो जाते हैं। तो बहुत खुश होने की ज़रूरत है। अगर ये सारे साइन आपसे मैच कर रहे हैं तो कॉन्ग्रेचुलेशंस, आप उन लक्की लोगों में से हैं जिनकी बहुत बड़ी wish पूरी हो चुकी है। और अगर आप सभी जानना चाहते हैं कि टेक्निक किस तरह से करना चाहिए, मतलब टेक्निक तो हर वीडियो में बताई जाती है किस तरह से करना चाहिए, लेकिन एक ही wish के लिए आप कैसे कैसे टेक्निक को फॉलो कर सकते हैं और कितने दिन का गैप लेना चाहिए अगर एक wish के लिए आप दो तीन टेक्निक को अप्लाई कर रहे हैं तो। तो वेट कीजिएगा, इसके ऊपर भी बहुत जल्द मैं वीडियो लेके आने वाली हूँ। आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हो नेक्स्ट वीडियो में। तब तक आप सभी खुद का ध्यान रखें और मुझसे पर्सनली कनेक्ट होना चाहते हैं तो मेरी इंस्टाग्राम आईडी है Sky wing triple two, वहाँ फॉलो करके कनेक्ट हो जाइए। God bless you and thanks for watching. Love you all. Bye.